इस वीडियो में निया लेक्टर शुरू करेंगे हम डिर्क्रेंट और अल्टनेटिंग करेंट रीडिंग करना शुरू करते हैं कहता है कि एक बैटरी से जो हम वोटेज जनरेट करते हैं वो डिर्क्रेंट होता है डिर्क्रेंट की बेसिक डेफिनेशन यह है कि पॉस्टे और नेगेटिव के बीच एक फिक्स्ट वैल्यू का दिफरेंस होता है ठीक है बतब कि अगर ऊपर नाइन वोल्त और दूसी साट पर 0 वोल्त था थो तो रह दो थे थूट नाइन वोल्त ही रहेगा डिफरेंस प्रेंस ठीक है ऑन दे कॉन्टरी दिरीज अ कुछिन इस प्रारिटि अज़री अगें एंड रिक्षिन अफर and Equal Intervals of Time is called Alternating or AC This type of Current is produced by AC generators को करता है कि जो एक Fixed Value के इलावा एक ऐसा भी Current की Form है जो कि एक Fixed Interval of Time के बाद Repeat होता है यू को हम क्या कहते है Alternating Current Alternating किस 주WAVE को होता है जिस तरह यह Figure में आप देख रहे हैं कि यह जो Waveform है यह Alternating Current की Waveform है y-axis पे हमने current लिया और x-axis पे हमने time लिया और यह जो current है यह 0 से लेके 150 के roundabout maximum value तक जाता है फिर दबारा minus 150 के बाद दबारा 0 पे आ जाता है ऐसे पूरा अपना cycle complete करता है और यह हमेशा fixed interval के बाद repeat होता है ठीक है और यह सिर्फ AC generator से ही produce होता है AC current ठीक है अब यह time period की definition है और यह सिर्फ AC voltages और AC currents में होता है अब time interval basically वो time का interval है जिसके बाद वो current यह voltage AC voltage अपनी value repeat करता है जैसे इस graph में तकरीबन 0.02 के roundabout यह बलके उसे एक value कम है 0.2 से तो उस value पे repeat हो रहा है तो यह इसका time period है the change in the value of voltage and current corresponds to the frequency of the source अब वो कहता है कि जो value में change आ रहा है यह time period जो है वो किस पर depend करता है वो source की frequency बेंड करता है और AC current यह AC voltage की source में आहम तवार पर source AC generator होता है इन पाकिस्तान alternating current oscillates 50 times every second वो कहता है कि पाकिस्तान के अंदर alternating current जो है वो 50 times per second oscillate करता है मतब एक second के अंदर 50 or 50 cycles गुजरते हैं AC current की यह कहने का मसला है कि 50 hertz उसकी frequency है thus its frequency is 50 hertz alternating current has advantages that make it more practical for use in transferring electrical energy और basic वजह यह है कि हम AC current क्यों use करते हैं कि हम उसको दूर दूर distance तक हम अराम से practically transfer कर सकते हैं without the loss of energy for this reason the current supply to our homes by power companies is alternating current rather than direct current यही वज़ा है कि जड़ातर जो हमारी transmission है मतब ज़ातर मुलकों में जो transmission है वो alternating current पर होती है ठीक है लेकिन जो हम घर में समाम equipment power up होती है one is called earth wire or ground wire this carries no electricity अब उन में सबसे पहली जो वायर है वो अर्थ या ground wire जो सिरफ fault के case में use होती है वैसे सिरफ इसका कोई काम नहीं होता ठीक है इसमें नहीं आती है the earth wire is connected to a large metal plate buried deep in the ground near the house the other wire is maintained and zero potential by connecting it to the earth at the power station itself and is called a neutral wire उसने कहाए जो दूसरी wire है न वो है नहीं पहले तो अर्थ का वो पतार है एक एर्थ वायर जो है न वो बैसिकली एक metal के साथ connected होती है जो कर जमीन के अंदर buried होता है उसके अलावा जो दूसरी वायर है वो क्या है जीरो प्रोटेंशल पे जो होती है वह हमारी नि यूट्रल वायर ठीक है जो कि जो power station है वहां से ही neutral होकर आती है ठीक है वहाँ बहुत जमीन कर्यॉक्टर बहुती है अच्छा लेकिन जो सबसे इंपॉर्टेंट वायर वो कुंसी है वो लाइव वायर जिससे कुरंट आता है हमारे यहां तक ठीक है और जो अर्थ वायर वो सिरफ फॉल्ट के केस में यूज़ होती है जब कोई पॉल्ट आजाती है एक्विप्मेंट में है किसी और जीज़ में अब लाइव के साथ तर्मिनल आउटा हूद जीज़ में और फॉल्ट परस्टा देक्ट दॉट नॉट्र एर्ट का जाए तो क्रण्ट उसको लावा जाएगा उसके यूज़ इतनी भी हमारे प्रॉसेंगे हुआं आपके दो तर्मिल्स होती है आप में देखा हर शॉक्र क यहों के दो टर्मिनल होते है यह एक जो टर्मिनल होता है वो और दोडसा ट्र्मिनल होता है वो न्यूट्राल वायर के साद होता है The same potential difference is therefore applied to all of them and hence they are connected in parallel to the power source ये हमने रेसिर्स्टर की parallel combination में भी बढ़ाता कि इतने भी common है वो parallel में connected होता है और वो सेम सोर्स से पावर अपो रहा होता है, ठीक है? हाउस वाइरिंग, figure 14.16, shows the system of house wiring, the wires coming from the mains are connected to the electricity meter installed in the house, the power output, output power from electric meter is taken to the main distribution board and then to the domestic electric circuit, वो कहता है कि जो हमारे घर में जो wires है, main electrical wires, सबसे पहले कहाँ जाती है, electric meter के अंदर, electric meter के अंदर जाती है, वहाँ से उस होने बाद वो हमारी main distribution board में जाती है, और उसके बाद हमारी domestic electric circuit, बाद हमारे domestic electric circuit में ता हमारे घर का अंदर का circuit के जहाँ पंख है और सारे सब गो चल जाता है, light जाती है, the main box contains fuse of rating about 30 ampere, the live wire through a separate fuse and a switch, if the fuse of the one application burns out, it does not affect the other appliances, और वो कहता है कि हर appliance, यानि कि हर पंखे का हर light का अपना एक fuse होता है, ता कि अगर इन में से किसी एक चीज़ में fault आ जाए तो वही fuse burn हो और बाकी के equipment इससे effect ना हो, ठीक है, और साथ में एक switch भी होता है, ता कि अगर हम खुद भी इसको on off कर सके हैं, ठीक है, यह इसकी circuit diagram है, यह schematic diagram है, जो आप देख सकते हैं कि बाहर से जो आ रही है, live और neutral wire आ रही है, अर्थ तो सिर्फ grounding के लिए यूज होती है, वो यह अच्छा, live और neutral आ रही है, वो हमारे मीटर के साथ connected है, मीटर से आगे हमारी, यह हमारा main distribution board है, main distribution से आगए, main distribution के अंदर यह तीन fuses हैं, all electronic devices हैं, इन सब को एक live और एक अर्थ मिल रही है, ठीक है, in house wiring, all appliances are connected in parallel with each other, this means that all get the full main voltage and one can turn off and any appliance without having to turn on another, मतलब कि आप जितनी मर्जी appliances लगा लें, सब को बराबर का voltage मिलेगा, इसलिए आपको को issue नहीं है कि आप एक को बन करने दूसरा भी off हो जाएगा, हमेशा आप एक को लादा और दूसरे को लादा आप इस्तमाल कर सकते हैं, अगरा topic है hazards of electricity वो हम अकले lecture में करेंगे, और इस lecture में सब्सक्राइब सब्सक्राइब हो तो जरूर में से contact कीजेगा, अल्ला हाफिस